नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको इस मैच से रिलेटेड हर एक प्लेयर का रिसेंट फॉर्म, पिच रिपोर्ट, कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको आज टीम में पिक कर सकते हो, कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको आप कंडीशन वाइज ड्रॉप कर सकते हो, ग्रैंड लीग का टीम कॉम्बिनेशन, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करने वाला हूँ। इसलिए बिना स्किप किए वीडियो पूरा देखेगा। और इस चैनल पर मैं हर रोज़ T N P L, T twenty plus और हर एक इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल मैच को डिटेल्स एनालिसिस करके कवर करता हूँ, इसीलिए इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सब कुछ मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ, इसीलिए telegram channel के साथ जुड़ना भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। शुरुआत करते हैं वेस्ट इंडीज़ और इंडिया के बीच में फर्स्ट टेस्ट मैच प्रेडिक्शन जो खेला जाने वाला है ट्वेल्थ जुलाई सात बजकर तीस मिनट पर। कहाँ पर? विंडसर पार्क रेसिव डोमिनिका पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। यहाँ पर जो पिच रहता है ना, वो जनरली थोड़ा हार्ड पिच रहता है। शुरुआत में पेसर को ठीक ठाक मदद मिलते हुए आपको देखने को मिल जाएगा। पेस और शुरुआत में स्विंग आपको देखने को मिल जाएगा। बैटिंग भी ठीक ठाक होता है, लेकिन तीन दिन के बाद बहुत ही ज़्यादा स्पिन आपको देखने को मिल जाएगा, बहुत ही टर्न आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और ऊपर से वेस्ट इंडीज़ का जो बैट्समैन है वो स्पिनर के सामने उतना ज़्यादा मतलब ठीक ठाक बैटिंग नहीं करता है, स्पिनर के सामने स्ट्रगल करता है। और इंडिया के पास बहुत ही अच्छा क्वालिटी स्पिनर है, रविचंद्रन अश्विन मौजूद है, अक्षर पटेल मौजूद है, जडेजा मौजूद है, एक से बढ़कर एक स्पिनर मौजूद है। और यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ का जो बैट्समैन है बहुत ही स्ट्रगल करने वाला है। यहाँ पर अभी तक पांच इंटरनेशनल टेस्ट मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने टू टाइम्स और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने टू टाइम्स मैच ऑन किया है। फर्स्ट इनिंग्स के एवरेज स्कोर की बात करें तो मतलब पहले दिन में टू फोर्टी सिक्स, सेकेंड इनिंग्स में थ्री हंड्रेड टू, थर्ड इनिंग्स में टू हंड्रेड ट्वेंटी टू और फोर्थ इनिंग्स में वन फिफ्टी नाइन स्कोरिंग होता है जनरली। पिछले कुछ मैच का स्कोर कार्ड देख के आपको पिच के बारे में लगभग समझ में आ जाएगा। पिछला जो मैच खेला गया था पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ के बीच में, उस मैच में पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स किया था। फिर से वेस्ट इंडीज़ ने बैटिंग किया था टू हंड्रेड फोर्टी सेवन किया था। फिर से पाकिस्तान ने बैटिंग किया था वन सेवेंटी फोर पर डिक्लेयर दे दिया था आठ विकेट नुकसान पर, और वेस्ट इंडीज़ ने एंड में आके वो रन चेस नहीं कर पाया। उस मैच में आप देख सकते हो स्पिनर के खाते में कितना ज़्यादा विकेट था और पाकिस्तान के कंपैरिजन में आ, इंडिया का जो स्पिनर है वो काफ़ी क्वालिटी स्पिनर है, इसलिए आज स्पिन आपको देखने को मिल जाएगा। खास करके इंडिया के तरफ से जो स्पिनर है जैसे कि अश्विन हो गया, जडेजा हो गया, बहुत ही क्रूशियल रोल मतलब निभाने वाला है, इसलिए आप इंडिया के स्पिनर के ऊपर ज़्यादा फोकस कर सकते हो। फिर से आप देख सकते हो वेस्ट इंडीज़ और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो मैच खेला गया था, देख सकते हो पेसर के खाते में ज़्यादा विकेट था, लेकिन स्पिनर भी कुछ ज़्यादा पीछे नहीं है। आप देख सकते हो फिर से यहाँ पर जिम्बाब्वे और वेस्ट इंडीज़ के बीच में जो मैच खेला गया था उस मैच का भी आप स्कोर कार्ड देख सकते हो। मतलब मोरल ऑफ द स्टोरी क्या हुआ, आ, पहले दो दिन आपको ठीक ठाक बैटिंग देखने को मिल जाएगा।
तीन सौ प्लस रन देखने को मिल जाएगा। अगर इंडिया पहले बैटिंग करता है तो आपको मतलब 350 प्लस भी आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इंडिया का बैटिंग ऑर्डर थोड़ा स्ट्रॉन्ग है और वेस्ट इंडीज़ का जो बैट्समैन है वो स्पिनर के आगे मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ स्ट्रगल करने वाला है, इसलिए आपको ज़्यादा रन नहीं देखने को मिलेगा और तीन दिन के बाद बहुत ही ज़्यादा स्पिन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप देख लेते हैं वेस्ट इंडीज़ के possible playing eleven with recent form. Kraigg Brathwaite के साथ आपको चंद्रपाल को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। क्रैग ब्रैथवेट का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, लास्ट तीन मैच कुछ खास नहीं गया, लेकिन इस सीरीज़ में आ, मतलब ये सीरीज़ में कुछ खास नहीं कर पाया, लेकिन उस सीरीज़ से का पहले का ये फॉर्म है आप देख सकते हो। यहाँ पर 182 एक विकेट, यहाँ पर 25 19 एक विकेट, ऑलमोस्ट ये बैटिंग से ठीक ठाक पॉइंट आपको दे सकते हैं और पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेता है। बॉलिंग से उतना उम्मीद नहीं है, लेकिन बैटिंग से आपको ठीक ठाक स्कोरिंग मारते हुए दे सकते हैं। चंद्रपाल का रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन बीच में यहाँ पर एक डबल शतक आया था, लेकिन इस मैच को छोड़ के इसका प्रदर्शन काफ़ी एवरेज रहा। सो अगर आप चाहते हो इसको टीम में पिक कर सकते हो, लेकिन उतना इंपॉर्टेंट नहीं होने वाला है। आप इसको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। रेमोंड रेफर को आप ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। ब्लैकवुड का भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, एक दो मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं है। यहाँ पर सेवेंटी नाइन, यहाँ पर फिफ्टी सेवन और यहाँ पर सिक्सटी थ्री, ये दो तीन मैच को छोड़ के इसका भी प्रदर्शन कुछ खास नहीं है। नंबर पाँच पर आपको राकिम कॉर्नवाल को देखने को मिल जाएगा। भारी भरकम राकिम कॉर्नवाल ठीक ठाक खेल लेता है टेस्ट में, ये बॉलिंग भी कर लेता है और बैटिंग भी कर लेता है, इसीलिए ये राकिम कॉर्नवाल इंपॉर्टेंट भी होने वाला है। नंबर छः पर आपको एलिक अथनाजी को देखने को मिल जाएगा। इसका डेब्यू होने वाला है test match. Joshua de Silva important भी हो सकता है। विकेट कीपिंग सेक्शन से आपको ये कुछ ना कुछ पॉइंट देने वाला है और ये बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं ऑलमोस्ट हर मैच में ही। उसके बाद आपको जैसन होल्डर को देखने को मिल जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, ऑलमोस्ट हर मैच में बैटिंग और बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस दिया। अल्जारी जोसेफ इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं, आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। इस मैच में टोटल पाँच विकेट, इस मैच में टोटल सात विकेट, यहाँ पर दो विकेट, यहाँ पर तीन विकेट, यहाँ पर तीन और दो, टोटल पाँच विकेट। ऑलमोस्ट हर मैच में ठीक ठाक विकेट चटकाता है और ये बैटिंग भी कुछ कर लेता है, इसलिए अल्जारी जोसेफ इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको वारिकान को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, ठीक ठाक है, उतना कुछ खास नहीं है। कीमो रोच ठीक ठाक विकेट चटका लेता है अक्सर ड्यूक बॉल में, और ये जो मैच खेला जाएगा ये ड्यूक बॉल से खेला जाएगा और कीमो पॉल खास करके ड्यूक बॉल में ठीक ठाक बॉलिंग कर लेता है। सिलेक्शन परसेंटेज थोड़ा कम है, आप इसको ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना, ये आपको ठीक ठाक विकेट चटकाते हुए दे सकते हैं। और बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलता है तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं इंडिया की possible playing eleven with recent form. Rohit Sharma के साथ आपको शुभमन गिल को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। रोहित का फॉर्म काफ़ी बेकार चल रहा है, आप देख सकते हो। यहाँ पर एक शतक और एक शतक को छोड़ के इसका फॉर्म काफ़ी बेकार चल रहा है, आप देख सकते हो। और ये वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल का रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, कुछ खास नहीं कर पाया। शुभमन गिल फॉर्म तो ठीक ठाक है, लेकिन वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में मतलब बेकार सा परफॉर्मेंस दिया था। हालांकि सेकेंड इनिंग्स में इसको जो आउट दिया गया था, मतलब वो ग्रीन का जो कैच था वो थोड़ा आ, मतलब उसके ऊपर थोड़ा बातचीत हो रहा था, लेकिन फिर भी गिल का फॉर्म आप देख सकते हो उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन ओडीआई और आईपीएल में काफ़ी अच्छा फॉर्म था। हालांकि टेस्ट में भी फॉर्म ठीक ठाक है, यहाँ पर शतक है, यहाँ पर शतक है। आज भी ठीक ठाक करने वाला है क्योंकि वेस्ट इंडीज़ का जो बॉलिंग अटैक है वो उतना स्ट्रॉन्ग बॉलिंग अटैक नहीं है। यहाँ पर शुभमन गिल अच्छा कर सकता है। और जायसवाल को आपको देखने को मिल जाएगा नंबर तीन पर बैटिंग करते हुए, पुजारा की जगह आपको देखने को मिल जाएगा जायसवाल को। जायसवाल का ये रिसेंटली आईपीएल का फॉर्म है, आईपीएल में काफ़ी अच्छा किया था, आप सभी को पता है। और ये फर्स्ट क्लास में भी काफ़ी अच्छा खेलता है, फर्स्ट क्लास में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है जायसवाल का, और जिसके चलते हुए इसको मौका मिल गया टेस्ट टीम में। देखते हैं क्या करता है। नंबर चार पर आपको विराट कोहली को देखने को मिल जाएगा। फिलहाल इनके बारे में बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब सभी को पता है। हालांकि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में कुछ खास नहीं कर पाया, लेकिन ये एक दो मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट हर मैच में ठीक ठाक किया और अब सभी को पता है कोहली किस टाइप का प्लेयर है। उसके बाद आपको रहाणे को देखने को मिल जाएगा और मैं हर मैच में ही बोलता हूँ, रहाणे अक्सर एवे मैच में काफ़ी अच्छा खेल लेता है। मैं वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में बार बार ये चीज़ आपको बोल दिया था, लेकिन आप लोगों ने तो मेरा बात सुना ही नहीं। उस मैच पे रहाणे का सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम था, लेकिन आज रहाणे का सिलेक्शन परसेंटेज थोड़ा बढ़ गया है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में रहाणे का सिलेक्शन परसेंटेज दस या पंद्रह परसेंट था, लेकिन रहाणे एकमात्र बैट्समैन था इंडिया के लिए जो ठीक ठाक बैटिंग किया था। दोनों इनिंग्स में ठीक ठाक बैटिंग किया था, हालांकि सेकंड इनिंग्स में एक गलत शॉट खेलते हुए आउट हो गया था, लेकिन रहाणे ठीक ठाक खेला था वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में। आप सभी को पता है 89 और 46 किया था और अक्सर एवे कंडीशन में रहाणे काफ़ी अच्छा बैटिंग कर लेता है। उसके बाद आपको जाडेजा को देखने को मिल जाएगा। फिलहाल जाडेजा के बारे में बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब सभी को पता है बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकता है। Test allrounder ranking number one है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक मैच होने वाला है। उसके बाद आपको शिखर भारत को देखने को मिल जाएगा। इसका फॉर्म काफ़ी बेकार चल रहा है और क्यूट इंडिया का टीम इसको खिला रहा है, आ, मतलब समझ के बाहर है मेरे। शार्दुल ठाकुर का भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों सबको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। उसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा रविचंद्रन अश्विन को, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है और आज बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है अश्विन, क्योंकि मैं आपको पहले ही बोला था वेस्ट इंडीज़ का जो टीम है वो स्पिनर के आगे मतलब स्ट्रगल करता है और अश्विन ऑफ ब्रेक बॉलर है और वेस्ट इंडीज़ के सामने बहुत सारे लेफ्ट हैंडर बैट्समैन मौजूद है। यहाँ पर अश्विन बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको मोहम्मद सिराज को देखने को मिल जाएगा, विकेट टेकिंग बॉलर है, ऑलमोस्ट हर मैच में ठीक ठाक विकेट चटक लेता है। उसके बाद आपको जयदेव उनादकट को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो।
आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको जोशुआ डी सिल्वा को देखने को मिल जाएगा और शिखर भारत को देखने को मिल जाएगा। फिलहाल इन दोनों का ही फॉर्म कुछ सही नहीं है, लेकिन शिखर भरत से अच्छा आप जोशुआ डी सिल्वा के साथ जा सकते हो, क्योंकि ये दो बार पक्का बैटिंग करने वाला है और कीपिंग भी करने वाला है। शिखर भरत का बैटिंग का कोई कंफर्मेशन नहीं है, एक ही बार शायद बैटिंग मिल सकता है शिखर भरत को, क्योंकि सेकेंड इनिंग्स में पक्का इंडिया डिक्लेयर देने वाला है। सो जोशुआ डी सिल्वा को पक्का दो बार बैटिंग मिल जाएगा, इसलिए आप जोशुआ डी सिल्वा के साथ जा सकते हो। बैटिंग सेक्शन से अगर आप चाहो तो रोहित शर्मा के साथ जा सकते हो। टैलेंट की कोई कमी नहीं है, अब सभी को पता है रोहित शर्मा किस टाइप का प्लेयर है, लेकिन वही दिक्कत की बात है, फॉर्म उस तरीके का नहीं है, जिसके चलते हुए मैं रोहित शर्मा को नहीं पिक करने वाला हूँ। विराट कोहली इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है और रहाणे का सिलेक्शन परसेंटेज देख लीजिए 59% हो गया। मैं आपको पहले ही बोला था रहाणे एवे कंडीशन में ठीक ठाक खेल लेता है, इसलिए रहाणे इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। और क्रैग ब्रैथवेट बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। गिल को आप पिक कर सकते हो, इसका भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है। आप जायसवाल के साथ जा सकते हो क्योंकि इसका फर्स्ट क्लास में रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है। हालांकि ये ओपनिंग बैट्समैन है लेकिन नंबर तीन पर खेलने आएगा, लेकिन फिर भी चल जाता है क्योंकि ये टेस्ट मैच है, ये ओडीआई या टी ट्वेंटी फॉर्मेट नहीं है। यहाँ पर ओपनिंग बैट्समैन और नंबर तीन पर खेलना सेम सेम होता है ऑलमोस्ट, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन से जाडेजा, अश्विन बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, होल्डर बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। आप राकिम कॉलवान के साथ भी जा सकते हो, ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकता है, इसीलिए अगर आप चाहते हो राकिम कॉर्नवाल के साथ भी जा सकते हो, नहीं तो आप अल्जारी जोसेफ को पिक कर सकते हो। जोसेफ और कॉर्नवाल इन दोनों में से किसी एक को पिक करना। फिलहाल मैं कॉर्नवाल के साथ ही जा रहा हूँ। बॉलिंग सेक्शन से सिराज बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है और मैं आपको बोल दिया आप जोसेफ और कॉर्नवाल इन दोनों में से किसी एक को पिक करना। और ग्रैंड लीग में आप कीमो रोच को ज़रूर पिक कर सकते हो, शार्दुल ठाकुर को भी आप ग्रैंड लीग में ज़रूर पिक कर सकते हो। फिलहाल मैं सिराज के साथ ही जा रहा हूँ। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें तो आप जाडेजा को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, आप अश्विन को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, क्योंकि मैं आपको पहले ही बोला था वेस्ट इंडीज़ का जो टीम है ये स्पिनर के आगे स्ट्रगल करता है और तीन दिन के बाद और भी स्पिन हो जाता है और सामने बहुत सारे मतलब वेस्ट इंडीज़ के पास लेफ्ट हैंडर बैट्समैन मौजूद है, इसलिए अश्विन बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। अब विराट को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो और आप गिल को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।